पूरे भारत के बच्चे जा सकेंगे इस सेना भरती में आपकी भरती नमंबर में सुरू होने वाली है और मैं आज आपको बताऊँगा कि जो आपकी भरती है कब से स्टार्ट होगी और पूरे भारत के बच्चे सेंटर की भरती है आप बोल सकते हैं कि सेना भरती में कैसे जा आती दोस्तों आपको सबसे पहले पता चलता है मैं आपको नोटिपिकेशन भी दिखाऊंगा कि कौन से सेंटर या कौन सी सेना का नोटिपिकेशन और कौन से बच्चे उस भरती में जा सकते हैं दोस्तों मैं आपको लेकर चलता हूं नोटिपिकेशन में तो आप से सबसे पह आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है दोस्तो आपकी भरती के बारे में आपको बता देता हूं आपकी स्कार्ट हो गी दोस्तों 26 पर याप के लिए humans को से चरूर शेयर करना जितने भी आपके मुवाइल में गुरूप हैं वर्ट्सप गुरूप टेलीग्राम और हमारे चैनल के साथ दोस्तों जुड़े रहना चैनल को जिन भायों ने सबस्काइब नहीं किया है अब भी आप से बोल रहे हैं कि प्लीज चैनल को सबस्काइब कर ले सकते हैं 14 सैप्थमब्र को सेंटर के ओर रीलीज किया अब यहांपर आपको मैं देखा देता हूं और यहांपर महरुवी लगी हुई है 23 सैप्थम्र 2021 की सिकंधराबाद जो center AOC center है सिकंद्रावाद में center है और जो आपकी भरती होगी दोस्तो 26 नमबर से भरती होगी और यहाँ पर आपकी जो भरती पिरकिरिया दोस्तों आपकी यहाँ पर देख सकते हैं यानि कि 6 बज़े से start हो जाएगी ठीक है अब यहाँ पर मैं आपको बता दो देखो कौन-कौन से बच्चेस में जा सकते हैं जिनके पास दोस्तो relation certificate है ठीक है और आपकी जानकारी के लिए यह जारूरी है जिनके पास पिताजी और भाई का relation होता है जिनके घर में family member में पिताजी भाई लगे होते हैं तो उनका relation बनता है ठीक है center से जिसमें वो अपनी training करते हैं तो उसी training center में उनका relation बनता है उसके भाई का या अपने बेटे का ठीक है तो उसकी ये भरती होने वाली है जिनके पास है वो इस center भरती में जा सकता है हाँ पर मैं आपको trade बता देता हूँ दोस्तों आपकी आप टेक्निकल और किलर की भरती होगी जीडी की भरती होगी ठीक है यान and notice बता देता हूँ इसमें दोस्तों आप 20% ठीक है 20% sports quota की vacancy होगी जीडी में मानो की अगर यहाँ पर दोस्तों आपकी जो भरती होई है ठीक है उसमें total हैं पर 200 vacancy निकलती है ठीक है 200 vacancy निकलती है और 20% में दोस्तों यानि कि 40 vacancy minus हो जाएंगे और वो दोस्तों आपकी sportsman में चले जाएंगी ठीक है यहाँ पर sportsman में वो आपकी भरती चले जाएंगी तो यहाँ पर 20% special sportsman वालों की भरती होगी जो यहाँ पर लिखा हुआ है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं नमबर टू पॉइंट अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको age limit भी बता देता हूँ यहा आपके age limit क्या रहेगी ठीक है आपकी टेक्निकल के लिए किलर के लिए क्या रहेगी टेडमें के लिए क्या रहेगी और जीडी के लिए क्या रहेगी स्क्रीन पर आपको सीधा सीधा साफ साफ देख सकते हैं स्क्रीन सॉट ले सकते हैं और आप हमारे टेलिग्राम पर नहीं qualification के उपर जितनी भी आपकी इस सेंटर में ट्रेड होने वाली हैं जिसे की टेक्निकल की किलर की ट्रेड में की और जीडी की तो दोस्तों यहाँ पर आप एपनी education के साफ से देख लेना आपको कितने नंबर और क्या qualification होनी चाहिए किलर की भरती जिनका सेंटर दोस्तों एयोसी है वही बच्चे देखेंगे जो मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन पर बता रहा हूं तो दोस्तों आपको हमारे चैनल पर ऐसी वीडियो मिलती रहती है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यह बहुत ही इंपोटेंट नोटिस आपके ल जाएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहन्द